अगर आपकी ये जो हेड है जो ऊपर अटक जाता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। तो किसान भाइयों, आज हम आपको बताना चाहते हैं कि जो thresher machine के अंदर जो हेड अटकता है तो उसकी किस प्रकार से सेटिंग करें और क्या-क्या जो ज़रूरी बातें हैं वो याद रखें। इसके अंदर सबसे ज़्यादा मेन दिक्कत आता है कि जो गाला पीछे डायग्राम से होके फिर आगे जो अगले रोलर आते हैं उनके अंदर जाके अटक जाता है। तो किसान भाइयों, आज हम आपको वही बताएंगे कि इसमें क्या-क्या ध्यान रखने की ज़रूरी है। चलिए हम आपको बताते हैं कि किस हिसाब से करें। तो हम मशीन के जो ड्रम है उसको ओपन कर लेते हैं, उसके बाद में आपको बताते हैं। तो हमने मशीन का ड्रम ओपन कर लिया है और आपको बताते हैं। तो फ्लैश ऑन करते हैं। तो इसके अंदर आपको ये जगह दिख रही होगी जो नीचे जो कंघी आती है और ये ऊपर वाली कंघी है। तो इसको आप एक चीज़ करना होगा आपको, ये जो यहाँ पे जो ये ठोकर आपको दिख रही है, जबाड़ी इस वाली कंघी से नीचे होनी चाहिए, ठोकर ना होनी चाहिए, ऊपर नहीं होनी चाहिए। अगर ऊपर होगी तो आपके ठोकर बनेगी और गाला अटकेगा। और दूसरी बात यह है कि आपको जो ये नट दिख रहा है तो आपको स्प्रिंग की दाब रखनी है, स्प्रिंग के थोड़ा दाब रखनी है, जैसे सरसों में और उससे ज़्यादा, सरसों से ज़्यादा दाब रखनी है। और जो ये डायग्राम आता है पीछे वाला रोलर, तो उसके जो ये स्लाइड आती है यहाँ से 1.5 इंची का गैप होना चाहिए। 1.5 इंची के गैप पे आपको एक होल निकला लेना है और यहाँ पे एक नट लगाने लेना है। दोनों साइड में ऐसा ही करना है, जिससे आपका माल कभी भी नहीं अटकेगा। और तो किसान भाइयों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और पास आने वाले घंटी को भी दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। अगर दूसरा सेटिंग ये है कि अगर आपके ये जो अगले वाला हेड है अगर ये ऊपर अटकता है तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो ये झरी है इस साइड के अंदर आपको डीजल लगाना है, डीजल लगाना है इसके ऊपर। डीजल लगाने से क्या होगा कि जो इसमें धूल मिट्टी और ये जम जाते हैं वो साफ हो जाएगा। ऑयल वगैरह कुछ भी नहीं लगाना, ओनली डीजल लगाना है।
और आपको जो गंडासे की सेटिंग करनी है वो जवाड़ी से 1.5 सूत का गैप होना चाहिए, तभी आपके जो माल है वो आराम से आएगा और ज़्यादा अंदर लपटेगा भी नहीं। तो किसान भाइयों, आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारी वीडियो ये कैसी लगी आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। आपकी जो भी डिमांड है वो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में बता सकते हैं।